टमाटर, प्याज, लहसुन से बनाए बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सा कुरकुरा सेंडविच।
ये देखिए कितना क्रिस्पी है। है ना, एकदम क्रिस्पी। दोनों साइड से ये क्रिस्पी है।
सेंडविच बनाने के लिए मैंने बारीक कटा हुआ प्याज ले लिया है तो मैंने ये एक बड़ा प्याज काटा है और उसके बाद हम ले लेंगे बारीक कटा हुआ गाजर। यहाँ पे गाजर आप चाहे तो लीजिए, आप चाहे तो मत लीजिए। उसके बाद बारीक कटा हुआ हम ककड़ी ले लेंगे और अब लेंगे टमाटर। आप सिर्फ और सिर्फ टमाटर, प्याज और शिमला मिर्च से भी बना सकते हैं। उसके बाद मैंने बारीक कटा हुआ एक चम्मच भर के लहसुन लिया है। यहाँ पे आप चाहे तो अदरक लहसुन का पेस्ट भी ले सकते हैं। अब इसमें डालेंगे हम दो चम्मच भर के टमाटर सॉस और अब इसे तीखा बनाने के लिए मैंने कुटी हुई लाल मिर्च ले ली है। तीखा आप अपने हिसाब से थोड़ा कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब इन सभी इंग्रेडिएंट्स को मिला देंगे। यहाँ पे नमक रह गया है इसमें डालना, इसलिए नमक भी डाल देते हैं। तो स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। टोमेटो केचप में नमक आता है तो यहाँ पे नमक आप देख के ही डालिएगा। अच्छी तरह से ये मिश्रण मिल गया है। अब इससे हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी सा कुरकुरा सा सेंडविच। सेंडविच बनाने के लिए दो ब्रेड के स्लाइस लेने हैं। उसके बाद आधा आधा चम्मच दोनों ब्रेड के ऊपर लगा देना है घी। घी बटर कुछ भी लगा सकते हैं आप अपनी सहूलियत के हिसाब से, जो भी आपके पास अवेलेबल हो वो आप घी बटर कुछ भी लगा दीजिए दोनों ब्रेड के ऊपर, जिससे कि जब ये कुक होगा ना तो इसके अंदर का जो मसाला है वो बहुत ही बढ़िया से ये पक जाएगा। तो यहाँ पे मैंने तकरीबन एक से डेढ़ चम्मच के आसपास मसाला इसके ऊपर डाल दिया है ब्रेड की स्लाइस के ऊपर और अच्छी तरह से इसे फैला देंगे। और अब ये ब्रेड की स्लाइस हम इसके ऊपर इस इस तरह से स्प्रेड कर देंगे। अब इसे सेकने के लिए मेरे पास सेंडविच मेकर है। आप चाहे तो डीप तवा, जो नॉर्मल लोहे का तवा आता है ना, उस पर या फिर नॉन स्टिक तवे पे, पैन पे, किसी पे भी सेक सकते हो घी या बटर लगा के। तो पहले अच्छी तरह से घी फैला देंगे इस सेंडविच मेकर पे। उसके बाद में हम ये ब्रेड सीधा ही तवे पे, गैस पे रख देंगे। तो बिल्कुल धीमी आंच पे ही हमें सेकना है और कोई वजनी चीज़ रख देनी है जिससे कि एकदम बढ़िया सा क्रिस्पी सा होएगा ये हमारा सेंडविच। तो पहले कटोरी को हटाएंगे और उसके बाद जो प्लेट है ना, इसको हमें चिमटे से या किसी चीज़ से हटाना है क्योंकि प्लेट बहुत गर्म हो जाती है। अब देसी घी लगा देंगे इसके दूसरी साइड भी आधी चम्मच। एक सेंडविच बनने में तकरीबन दो चम्मच देसी घी या फिर बटर लगता है। तो घी जितना आप अच्छी तरह से लगाएंगे ना दोस्तों, उतना ही क्रिस्पी सा आपका सेंडविच बनेगा। घी लगाने में यदि थोड़ी सी कंजूसी हो गई तो क्रिस्पी नहीं होगा सेंडविच। इसी तरह से हम दूसरी साइड से भी सेक लेंगे और ये देखिए हमारा सेंडविच बनकर तैयार है। दूसरी साइड भी आप देख लीजिए, एकदम बढ़िया सा क्रिस्पी सा हमारा सेंडविच बनके तैयार है। आप ये सेंडविच बनाए, खाएं और अपने प्यारे से कमेंट ज़रूर शेयर कीजिएगा दोस्तों। आपके कमेंट्स का हमेशा इंतज़ार रहता है। और यदि आप चैनल पर नए मेहमान हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए बाय बाय, thank you.